स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं आपकी worksheet G9 के बारे में, ठीक है, जो Generic सब्जेक्ट की है बच्चों और class 8th की है। आज की डेट क्या है, 25/9/2021। यहाँ पर आपको अपना नेम या अपनी टीचर का नेम लिखना है। इस worksheet को शुरू करने से पहले बता दूं बच्चों कि लास्ट वीक का जो विनर है उस तक जो गिफ्ट है वो थर्सडे तक पहुँच जाएगा और इसके पहले के जितने भी विनर्स रहे हैं उन सभी तक जो गिफ्ट पहुंच चुका है, अनबॉक्सिंग की वीडियो आ चुकी है और सभी की अनबॉक्सिंग वीडियो हमने पब्लिश की है। यदि आपको देखना है तो डिस्क्रिप्शन में जाके क्या आप वो देख सकते हो उसको, ठीक है, वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा। और अगर आपको भी कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट जरूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा क्या है बच्चों, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और फुल वीडियो को वॉच करते हुए क्या है चैनल को सब्सक्राइब करिए। आइए देखते हैं आगे क्या दिया गया है। क्या गया इसमें बोला गया है, इसमें बोला गया है कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर, ठीक है, जो कोविड का बिहेवियर, जिस तरीके से कोविड में हमें बिहेवियर करना चाहिए उसके बारे में जानेंगे। Read the Covid appropriate behaviour given below, कुछ नीचे बिहेवियर देखे हैं जिनको आपको रीड करना है। अ सेट ऑफ 15 प्रोमिसेस, ये क्या है, 15 प्रोमिसेस का एक सेट है। We need to follow as a part of Covid appropriate behaviour, इन्हें क्या है हमें फॉलो करना चाहिए पूरी तरीके से। जैसे पहला क्या है, पहला बच्चों आपको दिखेगा यहाँ पर, पहला क्या है, पहला है ग्रीट विदाउट फिजिकल कॉन्टैक्ट, यानी दूसरों से मिलो, उनका स्वागत करो, उनसे हेलो हाय करो, पर बिना किसी फिजिकल कॉन्टैक्ट से, यानी कि हाथ वाथ मिलाकर नहीं, ठीक है। इसके बाद क्या है, मेंटेन फिजिकल डिस्टेंस, और हमेशा ये दो लोगों के बीच में क्या है फिजिकल डिस्टेंस आपको बना के रखनी चाहिए। इसके बाद क्या है, इसके बाद बोला गया है wear reusable hand made face cover and make it at all time, ठीक है, यानी कि आपको क्या है इस मास्क को हमेशा लगा कर रखना है। आपको क्या करना है, एक मास्क परमानेंट अपने फेस पर लगा कर रखना है। इसके बाद क्या करना है, अवॉइड करना है टचिंग को, अपनी आईज़ को, नोज़ को और माउथ को, यानी ना ही आप अपनी कभी आईज़ को टच करो बाहर, ना ही माउथ को टच करो और ना ही किसी नोज़ को भी टच करना आप अपनी, ठीक है। इसके बाद मेंटेन करना है रेस्पिरेटरी हाइजीन्स, यानी कि रेस्पिरेटरी हाइजीन्स का मतलब है अगर आपको छींक आती है हाथ लगाओ, उसके बाद उस हैंड को वॉश करो, या कुछ भी किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम है उसको क्या करना है मेंटेन करके हमेशा रखना है। इसके बाद क्या करना है, हैंड क्या करना है, wash hand frequently and thoroughly, आपको अपने हैंड को समय समय पर और थोड़ी थोड़ी देर पर वॉश करते रहना चाहिए। इसके बाद रेगुलर क्लीन द, ठीक है, decision feet frequently touch surface, यानी कि वो सरफेस जैसे लोग बाहरी लोग आकर बार बार टच करते हैं, जैसे आपके घर के बाहर का गेट है, ठीक है, और भी कई चीज़ें हैं जैसे आपकी कार है, ये सब चीज़ें, तो इनको क्या है रेगुलर कभी ना कभी क्लीन करते रहना चाहिए। गेट वगैरह तो permanent. Do not spit in the open, ठीक है, कभी भी ओपन में क-, क्या है स्प्लिट नहीं करना चाहिए, थूकना नहीं चाहिए। इसके बाद करना चाहिए अवॉइड नेसेसरी अननेसेसरी ट्रैवलिंग, यानी जब तक ज़रूरत ना हो तब तक हमें ट्रैवल भी नहीं करना चाहिए। Do not discriminate against any people, कभी भी किसी भी व्यक्ति के खिलाफ क्या है हमें क्या है किसी भी व्यक्ति से दुश्मनी नहीं करनी चाहिए, उनके मतलब क्या है, यानी कहने का मतलब यहाँ पर है बच्चों भेदभाव नहीं करना चाहिए। डिस्करेज क्राउड, इनकरेज सेफ्टी, यानी कि आपको क्या है क्राउड में जाने से बचना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा। Do not circulate social media post each, ठीक है, कभी भी किसी से भी सोशल मीडिया के पोस्ट को जल्दी जल्दी सर्कुलेट नहीं करना चाहिए जो अनवेरीफाइड हो और क्या हो, अनवेरीफाइड हो और निगेटिव इन्फॉर्मेशन देता हो, यानी किसी प्रकार की ख़राब या गलत इन्फॉर्मेशन होता हो। Seek information on COVID nineteen from the credible resource. आपको क्या है हमेशा इंफॉर्मेशन जो है इसकी क्या रखनी चाहिए कि कितने पर्सन सिक हैं, आपके पास कौन-कौन एरिया में जो है आस पास के एरिया में बीमार है, तो इसकी जो आपको इन्फॉर्मेशन है वो आरोग्य सेतु ऐप से मिल जाती है। इसके बाद क्या है, इसके बाद बोला गया है कॉल नेशनल टेलीफोन number, ठीक है, 1075 state helpline number for any inquiry. आप नेशनल टेलीफोन number पर भी कॉल कर सकते हैं, स्टेट हेल्पलाइन number पर भी कॉल कर सकते हैं। नेशनल हेल्पलाइन number क्या है बेटा, 1075, ठीक है, किसी भी प्रकार की इंफॉर्मेशन के लिए। Seek psychological support for any stress, ठीक है, अगर आपको किसी भी प्रकार का क्या है कोई भी स्ट्रेस होता है तो आप किसी भी फिजिकोलॉजिकल से क्या है मिल सकते हो। तो स्टे सेफ स्टे प्रोटेक्ट, ये हमारा नारा है, ठीक है, कोविड नाइन्टीन में जरूर याद रखिएगा। Complete the following sentence by using a correct word given in the bracket. आपको ब्रैकेट में वर्ड दिए गए हैं, इनको क्या है कंप्लीट करना है। जैसे क्या है, everyone should avoid unnecessary travel. आपका इसका आंसर क्या हो जाएगा बेटा, ट्रैवल हो जाएगा, यहाँ लिख देना ट्रैवल, ठीक। जिसको बच्चों मैं काटूंगा उसको आपको नहीं लिखना है और जिसको सर्किल करूंगा उसे लिखना है। जैसे you must have wash your hand frequently and, frequently and बेटा देखो आपको अपने हैंड को क्या है फ्रिक्वेंटली वॉश करते रहना चाहिए और क्या है थॉटली, ठीक है, यहाँ पर क्या हो जाएगा बेटा थॉटली हो जाएगा, सोशली इसको क्या है काट दोगे। डिस्करेज या क्राउड इंकरेज, ठीक है, आपको क्या है सेफ्टी के लिए, अपनी सेफ्टी के लिए कभी भी क्राउड के बीच में मत जाओ। फिर क्या है मेंटेन अ फिजिकल डिस्टेंस, यहाँ पर क्या हो जाएगा फिजिकल डिस्टेंस को क्या है मेंटेन कर कर हमेशा रखो। इसके बाद क्या है do not च्यूम, ठीक है, कभी भी च्यूम ना करो टोबैको को, ठीक है, चॉकलेट की बात नहीं होगी यहाँ, टोबैको की बात होगी, ठीक है, थूकना नहीं चाहिए इसको। इसके बाद क्या है आपको ट्रू एंड फॉल्स दिया गया है, true and false against the statement. आपको नीचे स्टेटमेंट दी गई है उसको ट्रू और फॉल्स करना है। जैसे क्या है पहली स्टेटमेंट क्या है, नेवर, uh, सर्कुलेट अनवेरीफाइड मैसेज, कभी भी कोई अनवेरीफाइड मैसेज को क्या है सर्कुलेट नहीं करना चाहिए। ये ट्रू है कि फॉल्स है, तो ये क्या है बेटा ट्रू है। इसके बाद क्या है, call internationally toll free number 1077 for inquiry, तो ये क्या है, फॉल्स है। इसका number क्या होता है बेटा, इसका number होता है, इसका number होता है आपका 1075। Do not spit in public place, तो ये भी क्या है, ट्रू है, कभी भी पब्लिक प्लेस पे हमें थूकना नहीं चाहिए। Never wear a face mask, तो ये क्या है बेटा, फॉल्स है, हमेशा फेस मास्क पहन के रहना चाहिए। और seek physiological support for any stress and, कभी भी आपको कोई भी स्ट्रेस हो तो फिजियोलॉजिकल सपोर्ट जरूर लेना चाहिए, ये भी क्या है बेटा, ट्रू है। इसके बाद क्या है बेटा, आगे आपकी जो worksheet है यहीं पर होती है समाप्त। आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना और ज़्यादा से ज़्यादा क्या है कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने की कोशिश करना। धन्यवाद बच्चों।